और उत्तर प्रदेश में भाजपा की दमदार वापसी हुई है। पार्टी ने अपने दम पर 255 सीटें जीती है, जबकि उसके गठबंधन साथियों को कम सीटें मिली हैं। आपको बता दें, ये गठबंधन के साथ 273 सीटें मिली हैं। ऐसे में अब सीएम योगी दोबारा सरकार बनाने जा रहे हैं। योगी सरकार 2.0 कैसी होगी, इसका सबको इंतजार है। यूपी में बीजेपी ने 255 सीटें जीती। एनडीए गठबंधन को कुल मिलाकर 273 सीटें मिली। लोकसभा चुनाव में बाकी है दो साल का समय। ऐसे में समीकरणों को साधने की कोशिश की जा सकती है। नए मंत्रियों के पास काम करने के लिए केवल दो साल का समय बचेगा। योगी सरकार 2.0 में ओबीसी, सवर्ण, दलित वोटरों को साधने की चुनौती होगी। इसे देखते हुए इन जातियों का प्रतिनिधित्व नए मंत्रिमंडल में दिखेगा। योगी सरकार में योगी सरकार 1.0 में कुल 60 मंत्री थे। इसमें से तीन मंत्रियों ने चुनाव से पहले सपा का दामन थाम लिया था। इसके अलावा योगी सरकार के 11 मंत्री चुनाव हार चुके हैं। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य सिराथू से चुनाव हारे। गन्ना मंत्री सुरेश राणा को थाना भवन से हार झेलनी पड़ी। युवा एवं खेल राज्य मंत्री उपेंद्र तिवारी को भी हार मिली। उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने इस बार चुनाव नहीं लड़ा था। नए मंत्रिमंडल में स्वतंत्र देव सिंह को मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी। बेबी रानी मौर्य को मिल सकती है जिम्मेदारी। पूर्व आईपीएस अधिकारी असीम अरुण को मिल सकती है मंत्रिमंडल में जगह। ईडी में अधिकारी रह चुके राजेश्वर राय को भी मंत्रिमंडल में मिल सकती है जगह। रक्षा मंत्री Rajnath Singh के बेटे पंकज सिंह इस बार मंत्रिमंडल में हो सकते हैं शामिल। साहिबाबाद सीट से रिकॉर्ड जीत दर्ज करने वाले सुनील शर्मा, देवरिया से जीतकर आए शलभ मणि त्रिपाठी भी मंत्रिमंडल में नए चेहरे हो गए। साथ ही अनुप्रिया पटेल के नेतृत्व वाले अपना दल को भी प्रतिनिधित्व मिलने की संभावना। संजय निषाद की निषाद पार्टी से भी मंत्रिमंडल में मिल सकती है एक दो जगह। बेबी रानी मौर्य को अनुभव और दलित चेहरे के कारण डिप्टी सीएम पद मिल सकता है। तो योगी सरकार 2.0 किस तरह से होगी, ये ग्राफिक्स के जरिए आपसे जानकारी हम साझा कर रहे हैं।
संवाददाता अवनीश कुमार हमारे साथ जुड़ गए अधिक जानकारी के लिए। अवनीश, आपसे जानेंगे, योगी सरकार 2.0 को लेकर बात करें तो काफी सारी चीजें नई दिखेंगी। जिन मंत्रियों की हार हुई है उनकी जगह कोई और ले लेगा। ऐसे में अगर हम मंत्रिमंडल को लेकर बात करें, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है?
जी बिल्कुल, देखिए अभी तो फिलहाल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लोगों से मुलाकात कर रहे हैं और इंतजार कर रहे हैं कि कब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली पहुंचेंगे, तब जाकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और तमाम जो शीर्ष नेता हैं वो सीधे दिल्ली की ओर रवाना होंगे। तो दिल्ली में अभी मंत्रिमंडल गठन को लेकर बैठक होगी, उस बैठक में तय किया जाएगा कि किसको किस योग्यता के आधार पर मंत्रिमंडल में जगह दी जाए और किसको क्या जिम्मेदारी दी जाए।
हम्म।
तो साफ है कि जो पहला मंत्रिमंडल का गठन होगा उसमें कुछ ही कैबिनेट मंत्री होंगे, कुछ स्वतंत्र प्रभार होंगे, कुछ राज्य मंत्री बनाए जाएंगे। हालांकि बाद में इसका विस्तार हो सकता है, लेकिन फिलहाल जो अहम विभाग हैं उन विभागों को बांटा जाएगा और कई ऐसे अहम विभाग हैं जो खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने पास रखेंगे।
हम्म।
तो साफ है कि जब शपथ ग्रहण समारोह होगा और मंत्रिमंडल का गठन होगा तब देखने वाली बात होगी कि किसका किसका नाम आता है।
हम्म।
हालांकि जो नाम उभर कर जितने भी आ रहे हैं कि मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है, तो साफ है कि जितने भी पुराने चेहरे हैं उनमें से कई चेहरों को मंत्रिमंडल में अनुभव के आधार पर जगह दी जाएगी, वहीं कई नए नए चेहरों को भी शामिल किया जा सकता है। हालांकि अभी तय नहीं हो पाया है कि किसके नाम पे लग, मुहर लगेगी, लेकिन साफ है कि जिस तरीके से वरिष्ठ नेता श्रीकांत शर्मा मंत्रिमंडल की दौड़ में आगे दिखाई दे रहे हैं, सिद्धार्थनाथ सिंह मंत्रिमंडल की दौड़ में दिखाई दे रहे हैं, सतीश महाना का नाम सबसे आगे चल रहा है।
हम्म।
वही बात किया जाए अगर डिप्टी सीएम की, तो डिप्टी सीएम के को लेकर तमाम जो कयास लगाए जा रहे हैं कि ब्रजेश पाठक को डिप्टी सीएम बनाया जा सकता है, अन्य नेताओं को बनाया जा सकता है, लेकिन जो सूत्रों के हवाले से निकलकर सामने आ रहा है कि डिप्टी सीएम में कोई बदलाव करने की अभी फिलहाल भारतीय जनता पार्टी की योजना नहीं है।
हम्म। लेकिन इस कड़ी में बेबी रानी मौर्य का भी नाम सामने आ रहा है।
ऐसे में माना जा रहा है कि केशव प्रसाद
अवनीश, बेबी रानी मौर्य का नाम भी लिया जा रहा है कि हो सकता है उन्हें डिप्टी सीएम बनाया जाए।
जी बिल्कुल, देखिए कयासों का दौर है। फिलहाल अगर एक तरीके से देखा जाए तो बेबी रानी मौर्य राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, उनको जाटव समाज को एक करने की जिम्मेदारी भी दी गई थी, तो कहीं ना कहीं उस जिम्मेदारी को उन्होंने पूरा किया है और जो जाटव समाज है वो खुलकर भारतीय जनता पार्टी के साथ आया।
हम्म।
तो साफ है कि कहीं ना कहीं मायावती का वो कोर वोट बैंक था और मायावती का कोर वोट बैंक में अगर सेध लगाने में वो कामयाब हुई है तो उनको अहम जिम्मेदारी दी जाएगी।
हम्म। हम्म।
हालांकि अभी ये कहना जल्दीबाजी होगा कि उनको डिप्टी सीएम के पद पर लाया जा सकता है, लेकिन फिलहाल जो अटकलें हैं वो अटकलें लगाई जा रही हैं, कयासों का दौर जारी है और डिप्टी सीएम को लेकर कई नाम सामने आ रहे हैं, लेकिन इस नामों पर अंतिम मुहर शीर्ष नेतृत्व लगाएगा।
हम्म।
ऐसे में कल जो बैठक होगी उस बैठक में तय होगा कि जो मंत्रिमंडल का गठन होगा, जो प्रारूप होगा मंत्रिमंडल का, वो कैसा होगा।
हम्म।
मुख्यमंत्री के तौर पर योगी आदित्यनाथ के साथ जो उनके सहयोगी डिप्टी सीएम के रूप में काम करेंगे वो कौन होंगे, इस बार दो डिप्टी सीएम होगा या एक डिप्टी सीएम होगा, ये तो कल पता चलेगा।
हम्म।
लेकिन बैठक जब अंतिम चरण में होगा, जब तय हो जाएगा, सारे फैसले ले लिए जाएंगे, तब ये बताना ज़्यादा आसान होगा कि कौन-कौन मंत्रिमंडल में होगा, कौन डिप्टी सीएम होगा। हालांकि कई नामों के कयास चलाए जा रहे हैं और वरिष्ठता के आधार पे, अनुभव के आधार पे और नए चेहरों को जगह देने की पूरी संभावना जताई जा रही है।
अवनीश, आज ये जो मुलाकात करने जा रहे हैं CM yogi adityanath, बीजेपी संगठन के तमाम पदाधिकारी मौजूद रहेंगे और साथ ही चुनाव प्रबंधन के सदस्य भी यहाँ मौजूद रहने वाले हैं, इससे जुड़ी जानकारी भी लेंगे।
जी बिल्कुल, देखिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से लगातार लोगों के मिलने का सिलसिला है शुरू हो चुका है, लेकिन आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने उन सेनापतियों से मिलेंगे जो चुनाव में अहम भूमिका निभा चुके हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं जो लगातार इतिहास रचा है भारतीय जनता पार्टी ने, पांच साल की सत्ता के बाद फिर से पांच साल के लिए पूर्ण बहुमत हासिल उन्होंने की है, तो उनके लिए जो जमीनी स्तर पर रणनीति तैयार करने वाले जितने भी लोग हैं वो आज फाइव के डी पर पहुंचेंगे। आज करीब दो बजे का वक्त होगा जब प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह वहां पर मौजूद होंगे, प्रदेश महामंत्री संगठन सुनील बंसल मौजूद होंगे और चुनाव प्रबंधन में जितने भी लोग लगाए गए वो मौजूद होंगे, जो पार्टी के पदाधिकारी हैं वो मौजूद होंगे और उनके साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लंच भी करेंगे और लंच के दौरान वो जो चुनाव प्रबंधन रहा, जो रणनीति रही है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। हालांकि इस बात पे भी चर्चा होगा कि जिस तरीके से 2017 में 300 प्लस का जो नारा दिया गया था, 300 प्लस सीटें उत्तर प्रदेश की जनता ने दी थी और उसके बाद सीटें जिस तरीके से कम हुई, तो उन हालातों पे भी चर्चा होगा कि कहाँ चूक रह गई, वोट प्रतिशत में कहाँ कमी रह गई, क्योंकि तमाम ऐसी सीटें हैं जहां पे वोट का जो प्रतिशत है वह कुछ कम हुआ है। तो ऐसे में लोकसभा चुनाव भी सामने है, तो वहां इस तरीके के समीकरण न गड़बड़ाएं, वो समीकरण दुरुस्त हो, उसको लेकर भी चर्चा होगी। हालांकि पूर्ण बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश की जनता ने जनादेश दिया है, उस जनादेश का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्वागत किया है और स्वाभाविक सी बात है कि इतना बड़ा जनादेश उत्तर प्रदेश में देखने को नहीं मिला, तो ऐसे में जरूरी है कि जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने संगठन के लोगों से साथ होंगे तो उनका हौसला भी अफजाई करेंगे और साथ ही उनमें ऊर्जा भरने का काम करेंगे और आगे की तमाम जो रणनीतियां हैं उस पर भी चर्चा होगा।
चलिए, बहुत शुक्रिया ये जानकारी हमसे साझा करने के लिए अवनीश।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।